24 घंटे में पीते थे सिर्फ एक घूंट पानी, फल और सब्जी का आजीवन कर दिया था त्याग। आखिर कौन है आचार्य विद्यासागर जिनकी समाधि पर दुखी हो गए PM Modi. जीवन भर कभी थूका नहीं, बिना चादर, गद्दा या तकिया लगाए चटाई पर एक ही करवट सोते थे आचार्य विद्यासागर। जीवन का संघर्ष जान बड़े बड़े ऋषि मुनियों के छूटे पसीने। आजीवन नमक का कर दिया था त्याग, हरी सब्जियों, फलों, दही, ड्राई फ्रूट्स और तेल को भी कभी नहीं लगाया हाथ। आचार्य विद्यासागर महाराज के जीवन से जुड़ी रोचक बातें जानकर आपके पैरों तले भी खिसक जाएगी जमीन। राजनांदगांव जिले के डोंगरगढ़ के चंद्रगिरी में जैन आचार्य विद्यासागर महाराज ने 18 फरवरी 2024 की रात 2:35 पर समाधि ले ली। पूर्ण जागृत अवस्था में उन्होंने आचार्य पद का त्याग करते हुए 3 दिन का उपवास लिया था और अखंड मौन धारण कर लिया था, जिसके बाद उन्होंने प्राण त्याग दिए। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आचार्य विद्यासागर महाराज कौन थे और PM Modi भी इनके मुरीद क्यों थे? चलिए आज की अपनी इस रिपोर्ट में हम आपको सारी जानकारी देते हैं। आचार्य विद्यासागर की समाधि पर PM Modi ने ट्वीट कर कहा, आचार्य श्री 108 विद्यासागर जी महाराज जी का ब्रह्मलीन होना देश के लिए एक अपूरणीय क्षति है। लोगों में आध्यात्मिक जागृति के लिए उनके बहुमूल्य प्रयास सदैव स्मरण किए जाएंगे। वे जीवन प्रयत्न गरीब उन्मूलन के साथ साथ समाज में स्वास्थ्य और शिक्षा को बढ़ावा देने में जुटे रहे। ये मेरा सौभाग्य है कि मुझे निरंतर उनका आशीर्वाद मिलता रहा। पिछले वर्ष छत्तीसगढ़ के चंद्रगिरी जैन मंदिर में उनसे हुई भेंट मेरे लिए अविस्मरणीय रहेगी। तब आचार्य जी से मुझे भरपूर स्नेह और आशीष प्राप्त हुआ था। समाज के लिए उनका अप्रतिम योगदान देश की हर पीढ़ी को प्रेरित करता रहेगा। बता दें कि कर्नाटक के बेलगांव जिले में जन्मे आचार्य विद्यासागर संस्कृत, प्राकृत सहित विभिन्न आधुनिक भाषाओं हिंदी, मराठी और कन्नड़ में विशेषज्ञ स्तर का ज्ञान रखते थे। आचार्य विद्यासागर के देह त्याग के बाद पूरे जैन समाज में शोक की लहर है। उनके समाधि लेने के बाद कई बड़े लोगों ने शोक व्यक्त किया है। छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में इसको लेकर राजकीय शोक का भी ऐलान किया गया है। चंद्रगिरी तीर्थ की ओर से जारी एक बयान के अनुसार संलेखना जैन धर्म में एक प्रथा है जिसमें देह त्यागने के लिए स्वेच्छा से अन्न जल का त्याग किया जाता है। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि महाराज ने इसके अलावा कई सारी चीजों का आजीवन त्याग किया था। आइए आपको आचार्य विद्यासागर महाराज के जीवन से जुड़ी कुछ रोचक बातें बताते हैं। आचार्य विद्यासागर महाराज का कोई बैंक खाता या कोई ट्रस्ट नहीं है। इसके अलावा उन्होंने मोह माया का भी त्याग किया हुआ था। जिनके ऊपर अरबों रुपए निछावर होते थे, उन्होंने कभी भी धन को स्पर्श तक नहीं किया। जैन धर्म के महाराज ने अपने जीवन में कई चीजों का कभी सेवन नहीं किया, जैसे उन्होंने आजीवन चीनी का त्याग, आजीवन नमक का त्याग, हरी सब्जियों का त्याग, फलों का त्याग, आजीवन दही का त्याग, ड्राई फ्रूट्स और तेल का त्याग भी कर दिया था। ऐशो आराम की चीजों को लेकर भी महाराज बहुत सरल थे। उन्होंने आजीवन चटाई और भौतिक साधनों का त्याग किया हुआ था। महाराज एक ही करवट सोते थे, वो भी बिना चादर, गद्दे या तकिए के। आचार्य विद्यासागर ने आजीवन सीमित अंजलि जल का सेवन किया, वो भी 24 घंटे में सिर्फ एक बार। वो एकमात्र ऐसे संत महाराज थे जो प्रचार प्रसार से दूर रहते थे। किसी को अगर 24 घंटे के लिए थूकने से मना कर दिया जाए तो उसकी हालत खराब हो जाएगी, लेकिन महाराज ने आजीवन थूकने का त्याग किया हुआ था। जैन समाज के होने के बाद भी आचार्य विद्यासागर महाराज एकमात्र ऐसे संत थे जो सभी धर्मों में पूजनीय थे। पूरे भारत में वो एकमात्र ऐसे आचार्य थे जिनका लगभग पूरा परिवार ही संयम के साथ मोक्ष मार्ग पर चल रहा था। उनके इस त्याग और तपस्या पर आप क्या कुछ कहना चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही।